हर्याना की सियम नायव सिंग सैनी ने कहा कि 25,000 युवाओं के नतीजे तयार हैं और जब हम नतीजे घोशित करने वाले थे तो विपक्ष कोट में चला गया और मुख्य चुनाव आयोग को अर्जी दी कि हम चुनाव के दौरान ये नतीजे घोशित नहीं कर सकते। नहीं दरसल लगतार हमारी सरकार बिना पर्ची बिना खर्ची के युवाओं को रोजगार देने का काम पहली बार हर्याना के अंदर हर्याना के युवाओं में हर्याना के युवाओं के माता पिता में एक बड़ा विस्वास जगाने का काम हमारी सरकार ने पिछले दस वर्सो के अंदर किया और लगातार हम युवाओं को बिना पर्ची बिना खर्ची के रोजगार देने का काम हमारी सरकार कर रही हमने इलेक्शन के दौरान में जब कोड आफ कंड़क्टर लगा मैंने उस से पहले जब मेरे को जुम्मेबारी मिली थी तो मैंने पचास हजार मैंनिंग लेटर दिया पचीस हजार के अभी रिजल्ट्स त्यार हैं और उस रिजल्ट्स के अंदर जब हम उस उन युवाओं का रिजल्ट निकालने के लिए तियार हुए तो विपक्स कोड में गया विपक्स चीफ एलेक्शन कमिशन के पास जाकर के उनोंने अपलिकेश जारी किया कि जब तक अचार सहीता लगी हुई है तब तक वो ये रिजल्ट नहीं निकालेंगे और मैंने फिर तब घोसना एक की थी मैंने कहा था कि हम पच्चीस हजार युवाओं को पहले उनका ज्वैनिंग लेटर देंगे उनका रिजल्ट निकालेंगे और बाद में म के बाद हम सब्त की डेट आएगी तो तब जाकर के बाद